Udayveer classes में आप सभी का स्वागत है। मैं कपिल आप सभी का उदयवीर क्लासेज में स्वागत करता हूं। आज के सेशन में मैथ का पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि यदि दो वृत्त एक दूसरे को स्पर्श या प्रतिच्छेद नहीं करते, ठीक है, ये आपके सामने दो वृत्त हैं, ना तो एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं ना ही प्रतिच्छेद कर रहे हैं और एक दूसरे के अंदर नहीं है और एक दूसरे के अंदर नहीं है, तो उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। तो उभयनिष्ठ स्पर्श संख्याओं की संख्या क्या होगी? देखो, एक रेखा ये, एक रेखा ये दो, और एक रेखा ये तीन, और एक रेखा ये चार। तो उभयनिष्ठ स्पर्श संख्याओं की जो संख्या होगी वो कितनी होगी? चार। ए ऑप्शन बिल्कुल आपका सही उत्तर है। आगे देखो दो नंबर क्वेश्चन देखो। दो नंबर क्वेश्चन किससे? टाइम एंड वर्क से। एक कारखाने में कौन है? अजय है और विजय है। हीरे काटने के लिए एक मशीन पर काम करते हैं, लेकिन वो बारी बारी से बारी बारी से घंटे के आधार पर काम करते हैं। ठीक है, तो अल्टरनेट लगना है। आज पहले अजय क्या है, अजय पहले घंटे के लिए काम करता है, फिर विजय दूसरे घंटे के लिए काम करता है और इसी तरह आगे काम करते रह करते हैं। अजय काम को छः घंटे में पूरा कर सकता है, जबकि विजय काम को सोलह घंटे में पूरा कर सकता है। अगर वे अलग अलग काम करते हैं, यदि वे बारी बारी आधार पर मशीन का उपयोग कर रहे हैं तो वे कार्य को कितने समय में पूरा करेंगे? ठीक है, एक है अजय और एक है विजय। अजय काम को कितने में? छः घंटे में, और विजय काम को कितने में? सोलह घंटे में करते हैं। ठीक है, इनका एलसीएम लोगे तो काम कितना हो जाएगा? अड़तालीस। छः अट्ठे अड़तालीस और सोलह तिया अड़तालीस, यानी अजय एक घंटे में छः आठ काम करेगा और विजय एक घंटे में कितना? तीन काम करेगा। अब अजय काम शुरू करेगा और कितना काम करेगा? आठ काम, प्लस फिर विजय काम करेगा अगले घंटे आके। ठीक है, अगले एक घंटे काम किया, विजय ने एक घंटे काम किया, तो कितना काम करेंगे? ग्यारह घंटे। और कुल कितने काम हैं? दो, यानी दो घंटे में कितना काम करेंगे? ग्यारह काम करेंगे। ठीक है, काम करना कितना आपको, आप बोलोगे सर अड़तालीस काम करना है। अब अड़तालीस काम, काम कितना हुआ दो घंटे में? ग्यारह। अड़तालीस करने के लिए कितने से गुना कर दो? चार से, या भी चार से गुना कर दो, तो कितना हो गया? चार दूनी आठ, यानी आठ घंटे में कितना काम हो गया? ग्यारह चौक चवालीस। अब टर्न किसकी है घूम के? अजय की टर्न है। और जो अजय है जो अजय है वो एक घंटे में कितना काम कर रहा है, आठ। तो अब हमें ये कितना चवालीस काम हो गया, काम करना कितना अड़तालीस, तो कितना काम और करना है, चार काम और करना। जब अजय एक घंटे में आठ काम करता है तो आधे घंटे में कितना काम करेगा, चार काम। तो एक बटे दो आवर में कितना काम करेगा, चार। तो चवालीस और चार कितना हो जाएगा, अड़तालीस, और समय कितना लग जाएगा, आठ घंटे कितना, तीस मिनट। तो आपका जो डी ऑप्शन है आठ घंटे तीस मिनट, वो बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखो, देखो तीन नंबर क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि कॉट कितना है बारह बटे पाँच, तो साइन ए का मान क्या होगा। ठीक है, ये देखो कि कॉट ए, कॉट ए बराबर कितना आपके पास बारह बटे पाँच है, तो टेन ए कितना हो जाएगा, इसका उल्टा पाँच बटे कितना हो जाएगा, पाँच बटे बारह हो जाएगा। ठीक है, एक फार्मूला होता है एल ए एल बटे के के ए, या फिर इंग्लिश में पी बी पी बटे में एच एच बी, ठीक है ना, एच एच। ठीक, ये क्या होता है आपका एल बटे क्या होता है, साइन होता है, ये क्या होता है आपका कॉस होता है, और लंब बटे ए ये क्या होता है आपका टेन होता है। ठीक है, तो टेन क्या है, लंब बटे आधार, ये क्या आपका लंब है और ये क्या है आधार। अब राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करो, ठीक है ना, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज में लंब कितना है पाँच है, आधार कितना है बारह, तो कर्ण कितना हो जाएगा तेरह, किससे, पाइथागोरस प्रमेय से। ठीक है, अब हमें निकालना है क्या, साइन ए निकालना है, साइन ए। अब साइन ए क्या होता है आपका, साइन आप बोलोगे सर लंब बटे कर्ण होता है, लंब कितना है पाँच है और कर्ण कितना है तेरह, यानी पाँच बटे तेरह, डी ऑप्शन है आपका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखो चार नंबर क्वेश्चन देखो, चार नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि अनुराधा अपना पैसा एक फर्म में निवेश करती है जहां मूल राशि दस वर्षों में कितनी तीन गुना हो जाती है, तो फर्म द्वारा दी जाने वाली साधारण ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। ठीक है, अनुराधा एक रुपये इन्वेस्ट करती है और एक रुपये के कितने रुपये बन जाते हैं, तीन रुपये बन जाते हैं। कितने टाइम में, आप बोलोगे सर दस वर्ष में। ठीक है, तो एक रुपये के जब तीन रुपये बन गए दस वर्ष में, तो ब्याज कितना मिला है, दो रुपये। ठीक है, और जो फार्मूला होता है S I is equal to कितना होता है, P into R into T by hundred. ठीक है, तो उसे ब्याज कितना मिला है, एस आई दो रुपये, प्रिंसिपल कितना यूज किया था एक, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको निकालनी है, टाइम कितना है दस साल और बटे में सौ, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, तो आर बराबर कितना हो गया बीस परसेंट, यानी ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर है, बीस परसेंट सही है। आगे देखो पाँच नंबर क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि एक आदमी कितना चार सौ रुपये के क्रय किए हुए माल का आधा कितना पाँच प्रतिशत के लाभ पर बेच देता है, उसे शेष माल को किस लाभ लाभ प्रतिशत पर बेचना चाहिए ताकि पूरे माल पर कितना पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो। आप मान लो कि कुल माल कितना है, दो है, ठीक है, उसमें से आधा ये हो गया एक और आधा हो गया एक। अगर आधे माल को कितने पर पाँच प्रतिशत के लाभ पर बेचेगा तो पाँच रुपये में बेच देगा, और कुल लाभ को कितने में पच्चीस प्रतिशत के लाभ पर बेचेगा तो कितने में बेच देगा, पच्चीस दूनी पचास में बेच देगा। अब जो माल बच गया, ठीक है ना, अब इसे कितने प्रतिशत लाभ पर बेचे के उसे टोटल पर कितना पचास, टोटल कितना हो जाए, पचास हो जाए। तो आप कहोगे सर उसे पैंतालीस पर, तो कितने लाभ प्रतिशत पर बेचे, पैंतालीस प्रतिशत पर, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, ये आप ऐसे भी कर सकते थे इसे कि आप मान लेते कि भाई दो सौ रुपये है कुल और ये एक हिस्सा ये सौ है और एक हिस्सा सौ है, एक हिस्सा उसने पाँच प्रतिशत लाभ पर बेचा, एक सौ पाँच में बेच दिया। अब इसे कुल हिस्से को कितने पच्चीस प्रतिशत का, अब दो सौ का पच्चीस परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा, आप देखो दो सौ का पच्चीस परसेंट, पच्चीस दूनी पचास, यानी ये ढाई सौ हो गया। ठीक है, अब एक देखो कुल को तो ढाई सौ पे, एक हिस्से को एक सौ पाँच पर बेच दिया तो जो हिस्सा बच गया तो ढाई सौ में से एक सौ पाँच हटा दो तो कितना, दस में से पाँच ये चार, ठीक है ना, दस चार और एक कितने में, एक सौ पैंतालीस में। जो हिस्सा बच गया उसको कितने में बेचेगा, एक सौ पैंतालीस। अब सौ की चीज़ और एक सौ पैंतालीस में बेच दी तो कितने का प्रॉफिट कमाया, पैंतालीस प्रतिशत का। आप ऐसे भी कर सकते हो। ठीक है, तो डी ऑप्शन क्या आपका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखो, देखो छः नंबर क्वेश्चन, देखो छः नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि tan alpha plus beta root three के है और टेन अल्फ़ा माइनस बीटा कितना एक के है, तो हमें क्या निकालना है कि टेन अल्फ़ा सिक्स अल्फ़ा का मान निकालना है। ठीक है, ये देखो टेन अल्फ़ा प्लस बीटा कितने के बराबर है, रूट तीन के, और हम जानते हैं टेन रूट तीन की वैल्यू कितनी होती है, टेन साठ। ठीक है, ऐसे ही टेन अल्फ़ा माइनस बीटा कितने के बराबर है, एक, और टेन में एक की वैल्यू कितनी होती है, आप बोलोगे सर पैंतालीस की। ठीक है, तो टेन से टेन एलिमिनेट हो गया, टेन से टेन एलिमिनेट हो गया, तो अल्फ़ा प्लस बीटा बराबर कितने के, साठ के, और अल्फ़ा माइनस बीटा बराबर कितने के, पैंतालीस के। ठीक है, आप किसकी वैल्यू चाहिए, सिक्स अल्फ़ा की वैल्यू चाहिए, तो जोड़ दो, जब जोड़ोगे तो ये कट जाएगा, तो कितना हो जाएगा दो अल्फ़ा बराबर साठ और पैंतालीस कितना, एक सौ पाँच के।
ठीक है, अब आपको कितना चाहिए, आप बोलोगे सर सिक्स अल्फ़ा चाहिए, तो इधर तीन से गुना कर दो और इधर भी तीन से गुना, तो तीन दूनी छः, सिक्स अल्फ़ा बराबर कितना, तीन पंजे पंद्रह, तीन एकम तीन, सिक्स अल्फ़ा बराबर तीन सौ पंद्रह। यानी टेन, हमें किसकी वैल्यू चाहिए, टेन सिक्स अल्फ़ा बराबर कितने के, तीन सौ पंद्रह के बराबर, ठीक है ना। टेन सिक्स अल्फ़ा बराबर तीन सौ पंद्रह के बराबर। इसे कितना लिख सकता हूँ मैं, टेन यानी टेन तीन सौ पंद्रह को मैं लिख सकता हूँ टेन तीन सौ साठ माइनस पैंतालीस, ठीक है। देखो ज़ीरो, नब्बे, एक सौ अस्सी, दो सौ सत्तर और तीन सौ साठ। फॉर्मूला होता है आल स्कूल टू कॉलेज, ठीक है ना। आल का मतलब सभी पॉजिटिव होंगे और एस का मतलब है साइन, और कौन है, साइन के साथ कौन होता है, कोसेक। साइन और कोसेक पॉजिटिव होंगे, ये टेन और कॉट पॉजिटिव होंगे, बाकी नेगेटिव। ये कॉस और सेक पॉजिटिव होंगे, बाकी नेगेटिव। अब 360 माइनस पैंतालीस कौन से क्वाड्रेंट में है, आप बोलोगे सर फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव है, कॉस और सेक पॉजिटिव है, बाकी नेगेटिव है, तो टेन भी क्या रहेगा, नेगेटिव। ये टेन पैंतालीस और टेन पैंतालीस की वैल्यू कितनी है, माइनस वन। तो सी ऑप्शन क्या आपका बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। आगे देखो क्या कहता है कि दो दस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, दो रेलगाड़ी 48 किलोमीटर प्रति घंटा और 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से विपरीत दिशा, कैसी दिशा, विपरीत दिशा से चल रही है। धीमी चाल वाली रेलगाड़ी द्वारा तेज व चाल वाली रेलगाड़ी में बैठे एक व्यक्ति को पार करने में लिया गया समय कितना है, बारह सेकंड है। धीमी चाल वाली रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात कीजिए। ये धीमी चाल वाली रेलगाड़ी है, ये कितने से 48 किलोमीटर प्रति आवर से चल रही है, ये कितने से 60 किलोमीटर प्रति आवर की चाल से चल रही है। अब क्या कहता है कि इस जो तेज चलने वाली रेलगाड़ी है इसमें कोई व्यक्ति बैठा है और जब ये रेलगाड़ी इसको क्रॉस करेगी, धीमी वाली को क्रॉस करेगी, तो कितनी दूरी चलेगी, तो धीमी वाली अपनी चलेगी और तेज वाली रेलगाड़ी की अपनी, यानी दोनों रेलगाड़ियों की जो लंबाई है उसको पार करेंगी। लेकिन यदि रेलगाड़ी के अंदर कोई व्यक्ति बैठा है और वो किसी रेलगाड़ी को पार करेगा तो कितनी कितनी लंबाई च, दूरी चलेगा, तो उस जो जिस रेलगाड़ी को पार करेगा सिर्फ उसके लंबाई के बराबर। अब ये तेज चलने वाली के अंदर जो आदमी बैठा है ये कितनी दूरी चलेगा, धीमी चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई के बराबर। तो डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम।
डिस्टेंस हमें निकालनी है और ये डिस्टेंस क्या है, धीरे धीरे जो गाड़ी चल रही है उसकी लंबाई। अब क्या विपरीत दिशा में है तो स्पीड को जोड़ दो, तो साठ प्लस अड़तालीस तो कितना हो जाएगा एक सौ आठ। अब ये एक सौ आठ क्या है, किलोमीटर प्रति घंटा, तो मीटर प्रति सेकंड में पाँच बटे अठारह और गुना में टाइम कितना दे रखा है बारह सेकंड। ठीक है, कैलकुलेट करो। अब अठारह से काटूंगा तो अठारह छिक्की एक सौ आठ, तो कितना हो जाएगा पाँच छिंग तीस गुना बारह, और तीस और बारह गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन सौ साठ, यानी सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, आगे देखो, देखो नौ नंबर क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि टू पी अपॉन में P square minus five P plus one के है तो equal to one by ten और P does not equal to zero तो P plus one by P का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, आगे देखो टू पी अपॉन कितना है P square minus five P plus one equal to कितना है वन बाई टेन के। ऊपर भी पी से भाग लगाओ और नीचे भी पी से भाग लगाओ, तो पी से पी कट गया, ऊपर दो बच गया, नीचे पी से पी कट गया, ये पी बचा, माइनस में पी से पी कट गया, पाँच बच गया, और plus one upon P equal to एक बटे दस। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा आपके पास पी माइनस पाँच plus one by P equal to दस दूनी बीस, और P plus one upon P equal to कितना हो जाएगा बीस प्लस पाँच, P plus one upon P तो बीस और पाँच कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल आपका सही उत्तर है। आगे देखो ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखो, ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, एक दुकानदार ने एक कुर्सी का अंकित मूल्य एक निश्चित राशि पर रखा है, यदि दुकानदार पंद्रह प्रतिशत की छूट देता है तो देता है तो उसे चौदह सौ पैंतालीस रुपये में बेचता है, तो अंकित मूल्य क्या होगा। ठीक है, मान के चलो अंकित मूल्य एम पी है, कितने में बेच रहा है पैंतालीस पंद्रह प्रतिशत के छूट पर दे रहा है, तो कितने में बेच रहा है पिचासी बटे सौ, और छूट के बाद मूल्य कितना रह जाता है चौदह सौ पैंतालीस। ठीक है, देखो पिचासी से काट दो इसे, एक चार चार पाँच, अगर एट्टी फाइव से भाग लगाएंगे तो पिचासी एकम पचासी घटाओ चौदह चौदह में से पाँच जाएगा तो कितना नौ, या तेरह, या तीन या पाँच, अब कितनी बार देखो, सात बार, सात बार पूरी पूरी जा रहा है, ठीक है। तो पिचासी से जब चौदह सौ पैंतालीस को काटोगे तो कितनी बार, सत्रह बार। तो एम पी कितना आ जाएगा, आप बोलोगे सर एम पी आएगा सत्रह सौ, ठीक है ना, सत्रह गुना सौ तो कितना आ जाएगा सत्रह सौ, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखो, देखो प्रपोर्शन का क्वेश्चन है, तेरह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है आपका कि सोलह, ठीक है, क्या है, सोलह छब्बीस बत्तीस का चतुर्थ चतुर्थ अनुपाती क्या होगा, ठीक है। तीन अनुपात है, प्रपोर्शन रहते हैं एक दो तीन। फर्स्ट क्या होता है, मध्य अनुपाती, तो मध्य अनुपाती का फॉर्मूला होता है रूट ए बी। एक होता है तृतीय, तृतीय का फॉर्मूला क्या होता है कि बी स्क्वायर, अरे बी स्क्वायर बटे में ए। एक होता है चतुर्थ, और चतुर्थ जो अनुपाती का फॉर्मूला क्या होता है, बी सी बटे में ए, ठीक है। चतुर्थ अनुपात होता है बी सी बटे में ए। ये क्या आपका बी है, ये सी है, ये ए है। तो जो चतुर्थ अनुपात है, चतुर्थ अनुपात निकालोगे तो कितना है फॉर्मूला आपका बी इंटू सी बटे में ए। बी का मान कितना है छब्बीस, सी का मान कितना है बत्तीस और ए कितना आपका सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, छब्बीस दूनी बावन। सी ऑप्शन आपका सही उत्तर है। आगे देखो, देखो क्वेश्चन क्या कहता है कि ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ, एक त्रिभुज है ए बी सी और एक त्रिभुज क्या है डी ई एफ, दो त्रिभुज हो गए। एंगल ए कितना है पचपन डिग्री, ये एंगल ए है और ये कितना है पचपन डिग्री है। और ए बी बराबर है डी ई के, जो ए बी है वो किसके बराबर है डी ई के है। और दूसरी क्या है ए सी, ए सी ये वाली है, ये ए सी किसके बराबर है, ए सी है डी ई के, ये भी डी ई के बराबर नहीं, डी ई नहीं है, ये डी एफ है, किसके बराबर है डी एफ के। ए सी बराबर है किसके, डी एफ के बराबर है। और एंगल ई कितना है पिचासी डिग्री, एंगल ई पिचासी डिग्री है। उसके बाद एंगल एफ कितना है, एंगल एफ चालीस डिग्री है। तो क्या कह रहा है कि कौन से गुण के अनुरूप एंगल ए बी सी और त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज D E E D E F क्या है, सर्वांग सम है, यानी कॉन्ग्रेंट है, ठीक है। देखो इस वाले त्रिभुज में देखो, डी ई एफ त्रिभुज में देखो कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी होता है, ठीक है। हम डी एंगल को निकाल लेते हैं, डी एंगल निकाल लेंगे, डी एल एंगल निकालेंगे तो एक सौ अस्सी में इन दोनों एंगल्स का सम घटाएंगे तो पिचासी और चालीस कितना, एक सौ पच्चीस, तो अस्सी में से एक सौ पच्चीस घटाएंगे तो कितना बचेगा, एक सौ अस्सी में से एक सौ पच्चीस घटाएंगे तो पचपन। तो यानी हमारे पास जो डी एंगल है, डी एंगल कितना निकल के आया है, आप बोलोगे पचपन डिग्री। अब प्रॉपर्टी लगाओ, प्रॉपर्टी में देखो एक तो ये साइड बराबर है इस साइड के बराबर, एक तो साइड बराबर हो गई, एक ये एंगल बराबर है इस एंगल के बराबर, एक एंगल हो गया, एक ये साइड बराबर है इस साइड के, तो ये साइड बराबर हो गई। तो साइड एंगल साइड जो आपकी गुण है उसके कारण ये जो दोनों त्रिभुज हैं, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ, ये दोनों क्या हैं, सर्वांग सम है। आगे देखो, देखो पंद्रहवां क्वेश्चन, देखो पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कहता है कि चौदह सेंटीमीटर व्यास, व्यास है तो आप त्रिज्या बनाओगे तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। बारह सेंटीमीटर लंबाई वाले लोहे की छड़ से खींचकर कितनी है, बारह मीटर है, तो बारह मीटर को बारह सौ सेंटीमीटर, क्योंकि जो आंसर दे रखे हैं वो आपको सभी सेंटीमीटर में है। और एक समान मोटाई वाला एक तार बनाया जाता है, तार की मोटाई ज्ञात कीजिए, तार की मोटाई निकालनी है, ठीक है। ये तार है इसके, अब ये जो एक तार होता है वो एक प्रकार से क्या होता है, एक सिलेंडर होता है। अब मैंने बताया था यदि किसी चीज़ को एक चीज़ से दूसरी चीज़ बनानी है, एक चीज़ से दूसरी चीज़ बनानी है, तो याद रखो हमेशा उसकी कोई भी डायमेंशन चेंज हो जाए, एरिया चेंज हो जाए, कुछ कुछ भी चेंज हो जाए, लेकिन जो उसका वॉल्यूम है वो वॉल्यूम कभी भी चेंज, परिवर्तन नहीं होता। तो जब वो पहले सिलेंडर था तो उसका जो आयतन था पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, और जब उसको खींच दिया तो कितना बन गया, पाई आर स्क्वायर एच बन गया, ठीक है। पाई आर स्क्वायर, ये एच वन मान लो, एच टू मान लो, ठीक है। पाई से पाई कट गया, आर का मान कितना है, आप बोलोगे सर दो है, तो कितना हो गया, दो का स्क्वायर हो गया, और एच का मान कितना है, बारह है, बराबर आर स्क्वायर हमें निकालना है, और एच का मान कितना हमारे पास बारह सौ है, ठीक है। इसे कैलकुलेट करो, कैलकुलेट करेंगे तो बारह से सौ बार, बारह एकम बारह, दो दूनी चार, और ये इधर आ जाएगा सौ बटे में कितना हो जाएगा आर स्क्वायर, और आर बराबर कितना हो जाएगा अंडर रूट चार बटे में सौ, तो आर बराबर कितना हो जाएगा दो बटे में दस। रेडियस क्या निकल के आएगी, ज़ीरो पॉइंट दो निकल के आएगी। रेडियस का क्या मतलब है, अगर ये मान लो सिलेंडर की ऐसे है, अब इसकी ये रेडियस निकल के आई है जीरो पॉइंट दो, हमें क्या पूछिए तार की मोटाई, और तार की मोटाई कब कंप्लीट होगी, जब हम इसे पूरी ऐसे, ये तार की मोटाई है, यानी क्या कह सकता हूँ जो व्यास है, जो सिलेंडर का व्यास है वो क्या होगी, तार की मोटाई होगी। अब ये रेडियस से अगर व्यास में बदलेंगे, दो से गुना करेंगे तो दो दूनी चार, जीरो पॉइंट चार सेंटीमीटर, यानी जो सी ऑप्शन है आपका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखो।